हेलो बच्चों, कैसे हैं? बढ़िया हैं एकदम। तो तैयार हो जाएं बच्चों, आज से हम करने वाले हैं PYQs, वो भी उस चैप्टर से स्टार्ट करेंगे जो चैप्टर टर्म वन के लिए आपके लिए हवा बना हुआ है। जी हाँ, बहुत सारे बच्चों के लिए trigonometry एक ऐसा टॉपिक है जो सोचते हैं हम छोड़ के जाएंगे क्योंकि पता नहीं कितना टफ क्वेश्चन आता होगा, किस किस आइडेंटिटीज पर बेस्ड आएगा, किस किस तरीके से पूछ सकती है। तो चिंता ना करें, मैं आपके लिए आज से स्टार्ट कर रहा हूं एक सीरीज जहां पर आपको PYQs का पूरा कलेक्शन मिलेगा। जी हाँ, 2010 से 20 तक का जितना भी PYQs है सारा का सारा जो interesting, most repeated, most expected होगा वो सारा का सारा लगवाएंगे मजेदार तरीके से। जो बहुत ही सरल होंगे वो छोड़ देंगे, जो थोड़े से इंटरेस्टिंग होंगे वो लगाने वाले हैं। इससे आपको एक आइडिया और लगेगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस की तैयारी करनी है। जी हाँ, बहुत से बच्चे होते हैं आर डी शर्मा के पीछे पड़ जाते हैं, आर एस अग्रवाल के पीछे पड़ गए, एग्जाम्पलर लगाई, सैंपल पेपर लगाया, एन सी ई आर टी लगाई, उसके बाद भी उनको टेंशन रहती है कि यार मैं कहाँ से करूँ, trigonometry का क्या करूँ, ट्रायंगल का क्या करूँ। तो चिंता ना करें, इन दोनों चैप्टर के लिए स्ट्रेटजी मैं दूंगा आपको, चिंता ना करें, बस मजेदार तरीके से वीडियो को अंत तक देखते रहें, PYQs लगाते हैं और एहसास करते हैं, फील करते हैं, समझते हैं कि किस लेवल तक के क्वेश्चन आ सकते हैं। तो बच्चों आज का पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं जो बोर्ड 2019 में आया हुआ है। क्या कहा गया है हमसे, इवेल्युएट करें sine square 60, 2 tan 45, cos square 30। इनको देखें, साइन 60 कितना, रूट थ्री बाई टू स्क्वायर के साथ, टेन फोर्टी फाइव कितना 1, कॉस 30 कितना रूट थ्री बाई टू, किसके साथ, स्क्वायर के साथ। बोलो आया बात समझ? देखें ध्यान से, सेम क्वांटिटी प्लस माइनस की कैंसिल, क्या बचता है टू वन या टू, वो भी किसका, माइनस का, क्वेश्चन फिनिश। बोलो आया मजा? नोट करें अगला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन टू स्टार्ट करते हैं बच्चों। क्या कहा गया है, अगर sine theta plus sine square theta one के इक्वल है, तब कह रहे हैं cos square theta plus cos to the power four theta किसके इक्वल होगा। इसके एमसीक्यूज नहीं थे, एमसीक्यूज मैंने बना दी। कब पूछा गया था, बोर्ड 2020 बेसिक में। देखें क्या करें, याद रखें बच्चों, जब भी कोई चीज गिवन दी गई है तो उसका कोई ना कोई लॉजिक होता है, कोई ना कोई मीनिंग होता है। तो सबसे पहले उस मीनिंग को फाइंड करने की कोशिश करते हैं। क्या हम sine theta plus sine square theta से कुछ निकाल सकते हैं? देखें कैसे, हमें गिवन है तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं one minus sine square theta plus का माइनस माया, बोला है बात समझ, which is what cos square theta होता है। अगर ये आइडेंटिटी याद नहीं है तब ये क्वेश्चन नहीं होगा बच्चों, उम्मीद करता हूं आइडेंटिटी याद नहीं होगी। क्या one minus sine square theta हमारा कॉस स्क्वायर थीटा होता है। नाउ हमें फाइंड करना है cos square theta plus cos to the power four theta. देखो यहां इस पर कुछ नहीं करेंगे हम, लेकिन हम इस कॉस फोर थीटा को क्या कॉस स्क्वायर का स्क्वायर कह सकते हैं?
टू टू या फोर, बिल्कुल सेम पावर, कोई दिक्कत नहीं है। अब ऐसा क्यों किया, देखो एक कॉस स्क्वायर साइन के इक्वल है, तो क्यों ना हम इसके प्लेस पर साइन रख दें स्क्वायर के साथ और कॉस स्क्वायर थीटा। और याद रहे बच्चों, ऐसे लिखो या लिखो ऐसे करके, बात एक ही होती है, ठीक है, कॉस स्क्वायर थीटा। अब trigonometry पढ़ी है और ये आइडेंटिटी नहीं पढ़ी तो बहुत गलत बात है, क्योंकि सबसे फेमस आइडेंटिटी क्या होता है, प्लस का वन होता है, मतलब ऑप्शन नंबर फर्स्ट। बोलो आए बात समझ। <coughs> क्या किया, जो गिवन था उसको यूज किया, प्लस साइन स्क्वायर माइनस में लेके आया, कॉस स्क्वायर बनाया, फिर कॉस फोर को स्क्वायर का स्क्वायर लिख दिया, इसके प्लेस पर साइन लिख दिया, उसका स्क्वायर बनाया, which is what one. Question finish. ठीक, नोट करें, अगला क्वेश्चन करते हैं। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन करते हैं। क्या कहा गया है, अगर फाइव टेन थीटा थ्री के इक्वल है तब इसकी वैल्यू क्या होगी। ठीक है बच्चों, कब आया था, ट्वेंटी ट्वेंटी बेसिक वाले पेपर में। देखो याद रखें बच्चों, सबसे पहले तो यहां से निकालो टेन अकेला कर लो, तो टेन थीटा इक्वल्स टू कितना हुआ, थ्री बाय फाइव। कैसे निकला, फाइव डिवाइड में आया। अब इस क्वेश्चन करने की ट्रिक क्या है सुनो, इस क्वेश्चन को करने के दो मेथड। नंबर वन बिल्कुल बेसिक वाला कि तुम्हें चाहिए साइन और कॉस, तो यहां से पहले निकालो साइन और cos using perpendicular base hypotenuse, जो कि बेकार वाला मेथड है, बिल्कुल गंदा मेथड, हम नहीं करेंगे। हमें क्या करना है, जब भी टेन और कॉट दिखाई दे और तुम्हें साइन और कॉस में क्वेश्चन दिया गया हो, तो कोशिश करा करो ऊपर वाले क्वेश्चन को इन टर्म्स ऑफ टेन या कॉट लेके आने की। ठीक है बच्चों, कैसे करते हैं देखें, हमारे पास क्वेश्चन है five sine theta minus three cos theta over four sine theta plus three cos theta. अब मैं चाहता हूं मेरे पास टेन की वैल्यू है, मैं इसे टेन बना दूं। कैसे, मैंने क्या करा, हर नंबर के नीचे अपने पास से लिख दिया कॉस, हर नंबर के नीचे अपने पास से कॉस लिख दिया। क्यों लिखा, क्योंकि साइन अपॉन कॉस टेन होता है, तो बच्चों टेन हो गया, ये कट गया, सेम ये कैंसिल, ये टेन हुआ। बोलो आए बात समझ। तो five tan theta minus three, four tan theta plus three. बोलो आए बात समझ। कभी भी क्या करना है बेटा, जब भी टेन की वैल्यू दिखाई दे और साइन कॉस दिखाई दे तो टेन की टर्म्स में लिख दो। ऐसे भी कह सकते हो डिवाइड किया है, या कह सकते हो कॉमन लिया है, जो तुम्हारा मन करे। क्या करना है, अब टेन की वैल्यू है थ्री बाय फाइव, लिख दो यहां पर। देखो five three by five minus three, four three by five plus three, जहां जहां टेन था थ्री अपॉइंट फाइव लिख दिया, फाइव से फाइव गया, क्लियर है कहानी। ऊपर क्या बचता है, थ्री माइनस थ्री, नीचे फोर थ्री या twelve by five plus three. अब बच्चों एक बात देखो, थ्री माइनस थ्री जीरो, नीचे कुछ भी बचा है हमें क्या मतलब, नीचे कुछ भी हो ऊपर अगर जीरो है तो आंसर जीरो, यानी कि option number one question finish. आया समझ? क्या करना था, कॉस से डिवाइड करना था, टेन बनाना था, क्वेश्चन खत्म हो जाता है। नोट करें अगला क्वेश्चन। एक क्वेश्चन और करते हैं बच्चों, क्या कहा गया है कि k प्लस वन इस वैल्यू के इक्वल है। कब आया है, 2016 टर्म वन में। तब कह रहे हैं k की वैल्यू क्या है। देखो कितना आसान क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करो, जो भी इसका आंसर आया प्लस का वन माइनस में भेज दो, k फिनिश हो जाएगा। देखो कैसे, सबसे पहले k plus one equal sec square theta को एज इट इज रहने दिया, a plus b a minus b, क्या हुआ a square minus b square. बोलो आई बात समझ। सेम टर्म एक बार प्लस में एक बार माइनस में, तो पहले का स्क्वायर माइनस दूसरे का स्क्वायर। अब एक बात बताओ, अगर मैं वन का स्क्वायर हटा दूं कोई फर्क है? कोई दिक्कत नहीं है। Then one minus sine square क्या होता है बच्चों, कॉस स्क्वायर होता है। आइडेंटिटी है बेटा कि one minus sine square cos square है। क्या सेक स्क्वायर को वन अपॉन कॉस स्क्वायर कह सकते हैं? बिल्कुल कह सकते हैं, फॉर्मूला है बच्चों। ये कैंसिल हुआ, कितना बचा, के प्लस वन बचा। तो के प्लस वन किसके इक्वल, सिर्फ वन के इक्वल। प्लस का वन माइनस में आया तो वन माइनस वन कितना बना, जीरो बना, और के हमारा फिनिश। आए बात समझ? कौन सी आइडेंटिटी यूज करी बच्चा, sine square theta plus cos square theta equal one. यहां से कन्वर्जन कर लिया, क्वेश्चन फिनिश हुआ। कैसे किया, हम साइन स्क्वायर को माइनस में ले गए, देखो कैसे, cos square theta equal one minus sine square theta, यही तो किया था, वन माइनस साइन स्क्वायर को कॉस स्क्वायर। आए बात समझ? नोट करना अगला क्वेश्चन। ठीक है बच्चों, एक बहुत ही उम्दा कलेक्शन, क्या कलेक्शन है देखें, सेम फॉर्मेट पर क्वेश्चन तीन बार पूछा गया, 2020, 2012, 2016 में। कैसे करें, अगर tan A plus B root three है, tan A minus B one by root three है, तब कह रहे हैं ए की वैल्यू क्या है। सेम यहाँ कॉस में ए माइनस बी दिया root three by two, sine में A plus B root three by two, तब कह रहे हैं भैया साइन ए की वैल्यू क्या है। यहाँ कह रहे हैं sine A plus B one है, sine A minus B half है, तो ए और बी क्या होंगे। तीनों का फॉर्मेट लगभग लगभग सेम है बच्चों। तो क्या करना है, ध्यान दें, एक बात सोचें, यहां कैसे करते थे, अगर ये टेन है तो टेन में ब्रेक करेंगे, रूट थ्री टेन में कितने की वैल्यू, सिक्सटी की, बात समझ में आ रही सबके, यानी कि ए प्लस बी हमारे पास सिक्सटी का है, दो नंबर को ऐड करने पर सिक्सटी आया। सिमिलरली अगर टेन में one by root three thirty की वैल्यू है तो ए माइनस बी कितने का, थर्टी का आया। बोलो आई बात समझ में। अब देखो दो मेथड है यहां से, एक मेथड कि आप इसमें लगाएं एलिमिनेशन, दूसरा लगाएं लॉजिक। अगर दो का प्लस सिक्सटी है, दो का माइनस थर्टी है, तो जाहिर सी बात है एक पैंतालीस होगा एक पंद्रह का होगा। कोई फोर्टी फाइव प्लस फिफ्टीन सिक्सटी का, फोर्टी फाइव माइनस फिफ्टीन थर्टी का, तो बड़ा कौन सा है, ए फोर्टी फाइव वाला। तो मतलब कहने कहानी क्या हुई, सेकंड ऑप्शन। बोलो आया मजा। क्या किया मैंने कि दो का सम सिक्सटी सब्ट्रैक्ट 30, तो दो का सम 60 कैसे आ सकता है, 45 प्लस 15, क्योंकि माइनस करने पर 30 आना चाहिए। देखो माइनस करने पर 30 आया, तो ए क्या बना, 45 बना, क्योंकि ए बड़ा है बेटा यहाँ पर, तो 45 वाला क्वेश्चन फिनिश। यहां लगाते हैं लॉजिक कि कॉस में रूट थ्री बाई टू थर्टी की वैल्यू, यानी कि ए माइनस बी थर्टी का, साइन में रूट थ्री बाई टू किसकी वैल्यू, 60 की, यानी कि ए प्लस बी 60 का। कुल मिला के सेम इक्वेशंस, मतलब फिर से ए इस बार 45 का आने वाला है। हमसे क्या कहा गया है, साइन ए निकालो, मतलब साइन 45 निकालना है आपको, और साइन 45 पता है वन बाई रूट टू आता है। क्वेश्चन फिनिश। बोलो आया मजा? तो इसी तरीके से क्वेश्चन लगा के देखें यहाँ पे, ठीक है बच्चों। तो आज की क्लास को यहाँ पर करते हैं फिनिश, और अगली क्लास में लेके आते हैं इससे अच्छा कलेक्शन टफ लेवल का। ये सेक्शन ए वाले क्वेश्चन थे जो 1 मार्कर थे, अब 2 marker, 3 marker in the form of MCQs हम करने वाले हैं अगली वीडियो में। तो अगर ये मेथड अच्छा लगा हो तो इसको उससे ट्राई करें, अदरवाइज एलिमिनेशन आपके पास तो है ही। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें और सिर्फ और सिर्फ पढ़ते रहें।